Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. And अब हम स्टार्ट कर रहे हैं C S I R NET का सीरीज़ यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। और uh, इसमें टॉपिक में हम जो कवर करेंगे एलेवन ट्वेल्थ से ऊपर के लेवल के, यानी कि बी एस सी और एम एस सी लेवल की यहाँ पर हम मैथ्स कवर करने की अब स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि अब डिमांड आ रही है स्टूडेंट्स की कि सर अपर लेवल की कुछ क्लासेस दीजिए, तो उसको लेकर के मैं आपके सामने myself Lokesh presenting you the first topic of C S I R और you can say P G T examination और असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जामिनेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको लेकर के अब हम यहाँ पे कवर करेंगे। सो, uh, पहला टॉपिक जो आज मैं कवर कर रहा हूँ that is infinite series. तो मैं पहला टॉपिक यहाँ पर आपके सामने है इनफाइनाइट सीरीज़ को लेकर के आया हूँ। चलिए देखते हैं infinite series. Okay, so make the heading infinite series. <clears throat> Infinite series को आप हिंदी में अनंत श्रेणी भी कह सकते हैं। Infinite series, S E R I E S, अनंत श्रेणी भी इसे हिंदी में कहते हैं। अब इनफाइनाइट में हमें सीखना क्या है? इनफाइनाइट सीरीज में जो सवाल आते हैं, जो प्रश्न आते हैं, वो रहते हैं कि आप बताइए कि सीरीज जो है कन्वर्ज, कन्वर्जिंग है या डाइवर्जिंग है। अब कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग का मतलब समझिए क्या होता है। कन्वर्जिंग का मतलब एक सीरीज जो सिमट करके किसी एक पॉइंट पर लिमिटेड हो जाती है, जैसे उसको बोलते हैं अपन कन्वर्जिंग सीरीज। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बात करूं, one plus one by two plus one by four plus one by eight plus up to dot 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 dot. Yes, ये सीरीज है। अगर आप यदि ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पढ़ के आए हैं तो आप जानते हैं कि ये एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, one plus one by two plus one by eight, one by four plus one by eight, ये जो है एक तरीके का ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है और ये किसी एक पॉइंट पर सिमट करके किसके इक्वल होने वाला है, इसकी वैल्यू जो है हम निकाल सकते हैं। ये फाइनली एक पॉइंट पर जाकर के सिमट करके इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू प्रोड्यूस हो जाएगी। ओके, तो ऐसी सीरीज आप ऐसा समझिए कि जैसे ये कुछ इस टाइप का मैं फ्लो बना सकता हूँ ये जा करके। तो ये जो डायग्राम है इसको देखिए कि पहले ये डायग्राम काफ़ी बड़ा था, है ना, फिर इसके बाद ये किसी एक पॉइंट पर जा करके ये सिमट रहा है। तो इस सीरीज़ को अपन बोलते हैं, पेन बहुत डार्क नहीं चल रहा है, बहुत लाइट चल रहा है, इसको थोड़ा डार्क करेंगे। ओके, तो ये जो सीरीज होती है जो किसी एक पॉइंट पर जा करके सिमट जाती है, इस सीरीज़ को हम क्या बोलते हैं, इस सीरीज़ को हम बोलते हैं कन्वर्जिंग सीरीज। ओके, सॉरी, ये हाँ कन्वर्जिंग ही है, मतलब कि क्या बोलना चाहिए हिंदी में, अभिसारी एक होता है अपसारी, अपसारी का मतलब डाइवर्जिंग होता है, एक होता है अभिसारी, अभिसारी का मतलब होता है कन्वर्जिंग। सो दिस सीरीज, ये जो सीरीज है ये जाकर के किसी एक लिमिटेड पॉइंट की तरफ जाकर के सिमट रही है, so that's why we can call it the converging series. तो हमें इनफाइनाइट सीरीज जो होती हैं वो कन्वर्जिंग भी हो सकती हैं या डाइवर्जिंग भी हो सकती हैं। अब एग्जांपल के लिए यदि मैं सिंपल सीरीज बताऊं आपको, one plus two plus three plus four, तो ये सीरीज जो है क्या होगी, ये लगातार बढ़ती जाएगी, नेचुरल नंबर का सम है, ये लगातार बढ़ती जाएगी, ये किसी एक पॉइंट की तरफ जाकर के फिक्स नहीं होगी। तो इस सीरीज को हम डाइवर्जिंग सीरीज बोलते हैं। अगर इसके फ्लो की बात करें तो इसका फ्लो कुछ इस तरीके से देखिए बड़ा हो रहा है, इसका फ्लो लगातार बढ़ रहा है, तो इस सीरीज को हम क्या बोलेंगे, diverging series. So let's talk about the different type of series here. Okay, सो स्टैंडर्ड जो हमारे पास फॉर्मेट्स हैं Series के, उन फॉर्मेट्स को हम देखेंगे स्टैंडर्ड Series के। Let's see, इसको रफ कर दें अब। देखिए, जब हम हायर स्टडीज़ पढ़ते हैं ना, तो हायर स्टडीज़ में कुछ हमारे पास आ, बने हुए सेट ऑफ रूल्स हैं कि ऐसा करना है, और आ, जैसे कि यूलर के मेथड हो गए हैं या कॉची रीमान इंटीग्रल मेथड हो गया, सी आर इंटीग्रल हो गया है, तो सी एफ पी आई मेथड हो गए। मतलब उसमें हम ये जानने की कोशिश नहीं करते हायर स्टडीज़ में कि हमें ऐसा क्यों करना है, हम केवल ये जानते हैं कि हमें ये करना है, तो उनको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड प्रोसीजर। तो यहाँ भी Series में कुछ आपके सामने स्टैंडर्ड प्रोसीजर आएंगे, उन स्टैंडर्ड प्रोसीजर को जैसा हम पढ़ेंगे वैसा ही हमें उनको अप्लाई करना है। मन आपको बोलेगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, बट उसका जवाब यहाँ पर इस छोटे से लेक्चर में दे पाना संभव नहीं है। उसके लिए आपको डिटेल्ड क्लासेस जो हमारे प्रीवियस वीडियोस हैं वो देखने पड़ेंगे कि ऐसा क्यों करते हैं। तो यहाँ पर केवल हम क्वेश्चन को फोकस कर रहे हैं जिससे आपके एग्जामिनेशन में सिलेक्शन होगा, जिससे आपके मार्क्स आएंगे। So let's talk about the Geometric Series। सबसे पहले स्टैंडर्ड Series में हम बात करते हैं। टॉपिक डालिए, topic number one, standard Series of sigma r to the power n and sigma r to the power n and 1 upon uh, this is sigma 1 upon n to the power p, n to the power p। तो दो तरीके की हम Series पढ़ेंगे, एक sigma r to the power n, ये तो आपको पता है क्या है, this is GP, Geometric Series है, ये तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन बनेगा, and sigma n to the power p, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं p Series, S E R I E S, ये कहलाती है पी Series आपके पास। तो दो तरीके की Series यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं। एक तो ए, हम देखने जा रहे हैं आपके पास sigma r to the power n की format and one upon n to the power p। एक सेकेंड, मुझे लगता है मुझे पेन का कलर चेंज कर लेना चाहिए। I I should take black colour instead of this blue colour, so give me one second please. Okay, now it's fine. So हम बात कर रहे थे दो तरीके की Series की। फर्स्ट Series है that is of the form sigma r to the power n, that is called Geometric Series, and one is n to the power p। यहाँ पे p क्या है, पावर है, ओके, तो p यहाँ पे पावर वेरी करेगी। अब हम जानेंगे क्या क्या हमारे पास पैटर्न है, डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न के लिए हमारी Geometric Series क्या क्या बनेगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक Geometric Series। तो हमें पहले हम पढ़ रहे हैं जीएस, यानी कि Geometric Series के बारे में कि हमारे पास किस किस पैटर्न की Geometric Series हो सकती हैं। तो देखिए जो हमारे पास पैटर्न है sigma r to the power n, आपने देखा है sigma r to the power n, यदि आप इसको खोलेंगे तो भी ये Geometric Series है। तो सबसे पहले r की वैल्यू क्या हुई, स्टार्ट वन से, ओके, तो r is a variable है ना। तो यहाँ पे <clears throat> सॉरी हमें एन की वैल्यू चेंज करनी थी, मैंने आर बता दिया। N equals to one to the infinite. Yes, तो देखिए यहाँ पे आर एन की वैल्यू आप वन रख सकते हैं या जीरो से भी स्टार्ट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप यहाँ पे जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो r to the power zero कितना हो जाएगा, वन, फिर कितना आएगा, आर की पावर वन रखेंगे तो वन आएगा, then r square, then r to the power three, then dot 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 dot. इस तरीके से आपकी ये सीरीज जो है लगातार बढ़ती जाएगी एंडलेस। और अगर आप इसके nth term की बात करेंगे तो इसका फर्स्ट टर्म वन आ रहा है, सेकेंड टर्म आर की पावर वन आ रहा है, तो nth term कितना आएगा इसका, r to the power n minus one, because power एक कम आ रही ना। फर्स्ट टर्म क्या है, r to the power zero, r to the power zero equal to one है, second term r to the power one है, मतलब जिस टर्म की हम बात कर रहे हैं उसकी पावर एक से कम है, so the nth term would be r to the power n minus one. Okay fine, ये हो गई। तो ये भी क्या है, this is Geometric Series. अगर ये ना लिखें आप तो ये भी लिख सकते हैं r to the power n minus one, ये भी आपकी क्या है, Geometric Series है। अब यहाँ पर यदि आप स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों तो r equals to, sorry n equals to one से स्टार्ट करें, एन इक्वल्स टू वन से लेके इन्फिनिटी तक। फिर से डाल दीजिए, देखिए एन इक्वल्स टू वन से लेके यदि आप स्टार्ट करेंगे तो वन माइनस वन कितना हो जाएगा, जीरो। सो ये वन प्लस कितना हो जाएगा, अब इसमें देखिए फर्स्ट पावर एन की फर्स्ट पावर कितनी बनेगी अपने पास, आर की power n one minus one यानी कि जीरो। सेकेंड क्या बनेगी, सेकेंड क्या बनेगा इसमें, क्योंकि ये वन से स्टार्ट कर रहे हैं, डिफरेंस क्या है, ऊपर वाली सीरीज जीरो से थी, सेकंड बनेगी आर की पावर टू माइनस वन यानी आर की पावर वन, थर्ड टर्म क्या बनेगी आर की पावर टू, और इसकी nth term क्या बनेगी r to the power n minus one. Yes, तो इसकी nth term बनेगी r to the power n minus one. Clear है? यस, तो इसकी nth term बन जाएगी हमारे पास r to the power n minus one. तो हमने ये सीरीज जो है कहाँ से स्टार्ट करी है, ये सीरीज हमने एन इक्वल्स टू वन से स्टार्ट करी है, तो इसकी nth term बन गई है r to the power n minus one. तो सीरीज को थोड़ा सा देख लीजिएगा, मतलब कई तरीके की जीपी बन सकती हैं। If you talk sigma r to the power n plus one, ये लो भाई, तो ये भी Geometric Series बन जाएगी, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला आपको। Are to तो आर की वैल्यू कहाँ से सेटल करो इसमें, या तो आप आर की वैल्यू माइनस वन से भी प्लेस कर सकते हो, तो minus one plus one zero बन जाएगा, तो पहला टर्म आपको क्या प्रोड्यूस करके देगा, वन देगा। बट यदि आप चाहो तो आर की वैल्यू यहाँ पे जीरो डाल दो, तो आर की वैल्यू जीरो से इन्फिनिटी, नो यार आर की वैल्यू क्यों डाल रहे हो सर जी, जीरो एन की वैल्यू डालो ना, हाँ ठीक है। सो एन की वैल्यू जीरो, सो कितना हो जाएगा r to the power zero plus one, okay. तो इसमें फर्स्ट टर्म कितना आएगा, आर आएगा, ओके। Then second term कितना आएगा, क्योंकि फर्स्ट टर्म में zero plus one, second term में वन प्लस वन टू, तो इस तरीके से जो है इसका nth term change हो जाएगा, इसका nth term बनेगा r to the power n. Yes, इसका जो nth term बनेगा वो बनेगा r to the power n, क्योंकि फर्स्ट टर्म में जो पावर आ रही है वो आर की पावर वन है, okay. N equals to zero, n equals to zero, okay, zero पे आर की पावर वन है, फिर टू है, तो इस तरीके से ये फर्स्ट टर्म आर की पावर वन आ गया इसमें देखा जाए तो, सेकेंड टर्म आर की पावर टू आ गया, तो nth term क्या आएगा, आर की पावर एन आएगा। तो ये हमारे पास कुछ Example हैं जो हमने देख लिए।
कि ये जीपी की Example है। अब इन सबके लिए इनको कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग पहचानने के लिए बस आपको एक चीज़ की ज़रूरत है, ओके। एक फॉर्मेट है, एक कुछ स्ट्रक्चर है, उनको आपको जानना पड़ेगा, उस फॉर्मूले को याद करना पड़ेगा, है ना। तो क्या करते हैं अपन जानते हैं कि कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग कैसा है। तो इसके केस थ्री केसेस बनते हैं, थ्री और फोर केसेस बनते हैं। आइए उनको वन बाई वन केस को डिस्कस करते हैं। तो आपकी नज़र किस पे होनी चाहिए? कॉमन रेशियो पे। कॉमन रेशियो एवरी टाइम क्या है? आर है। ये देखिए यहाँ पे भी कॉमन रेशियो क्या है? आर है। तो सारा पंगा कौन मेंटेन करेगा? ये कॉमन रेशियो मेंटेन करेगा। तो इस कॉमन रेशियो पर बहुत तगड़ी नज़र रखिए और इस कॉमन रेशियो के बिहेवियर को समझिए। अगर कॉमन रेशियो का बिहेवियर आप समझ लेते हैं then you clearly identify that, uh, whether this series is going on or you can say it is converging or diverging. इसके फ्लो को आप बड़े आराम से पहचान जाएंगे। I hope आपने तीनों सीरीज लिख लिए होंगे। तो अब आगे चलते हैं, केस नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। केस नंबर फर्स्ट देखिए, अगर आपकी आर की वैल्यू माइनस वन से लेके वन के बीच में है, एक मैं सीरीज टिपिकल सीरीज लिख लेता हूं जिससे आपको समझ में तो आए। एक सीरीज में लिख लेता हूं। तो मेरी सीरीज क्या है? Sigma, okay, n equals to n equals to one से लेकर के infinity r to the power n minus one, ये मैं सीरीज लिख लेता हूँ। तो क्या चलेगी ये? One plus r plus r square plus किसका एंथ टर्म क्या आएगा? R to the power n minus one. ये मैंने एक टिपिकल सीरीज लिख ली है। अब देखिए इसको देख करके सबसे पहला केस नंबर फर्स्ट, बस ये आपको याद करना है, दिस इज इंपॉर्टेंट। तो केस नंबर फर्स्ट क्या है? When r is between minus one to plus one. ये देखिए अगर आर की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन है, मतलब कॉमन रेशियो आपका जो है माइनस वन से लेके प्लस वन है, तो जैसे Example के लिए r equals to one by two, one by three, one by four, और याद रखिएगा इट इज बिटवीन, टच नहीं कर रहा है, माइनस वन और वन को टच नहीं कर रहा है। अगर इनके बीच में कॉमन रेशियो माइनस वन से लेकर के प्लस वन है तो इसका मतलब जो आपकी जो सीरीज होगी, देन जो आपकी ज्योमेट्रिक सीरीज होगी वो क्या होगी? कन्वर्जिंग होगी, कन्वर्जिंग होगी। ओके, तो आपकी जो इन्फिनाइट सीरीज होगी कन्वर्जिंग होगी। और that time आपका जो फॉर्म, इसको और क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो ना इस चीज को mod of r less than one, इसको लिखा जा सकता है mod of r is less than one. तो इस टाइम पे जो सीरीज आपकी होगी कन्वर्जिंग होगी। अब इसके Example, वैसे बच्चे जानते हैं फॉर्मूला कि इन्फिनाइट टर्म्स का फॉर्मूला होता है a upon one minus r, जो इस सिचुएशन में काम करता है। तो मैंने आपको जो Example दिया था, मैंने क्वेश्चन दिया था, अब इसमें देखिए यदि मैं एक सीरीज बना दूँ one plus one by two plus one by four plus one by eight dot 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 up to infinite times. Infinite times के यदि हम सम की बात करें तो S infinite equals to a upon one minus r, तो ए कितना है इसका फर्स्ट टर्म वन है, okay, upon one minus r, one minus one by two, so that is equal to one upon one by two, two पलटी मार के ऊपर आएगा, आंसर इक्वल टू टू। मतलब ये सीरीज जो है सिमट करके कहाँ पर फोकस हो रही है? टू पर। मतलब ये जितना महासागर है ये पूरा का पूरा ऐड होकर के क्या देगा? टू देगा। मतलब एक तो अकेला ये है और ये सारे मिल करके जो छोटे छोटे हैं ये क्या जनरेट कर रहे होंगे? ये वन जनरेट कर रहे होंगे। That's why One plus one equals to two. यदि आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका ये पूरा का पूरा जो सम है ये कितना आएगा आपके पास में, आपके पास में आएगा वन। तो one plus one equal to two, ठीक है ना। तो ये सीरीज़ आपको पहचानने में यहाँ पे मदद मिली। तो पहला अपन ने क्या देखा कि अगर आपके पास जो आर की वैल्यू है वो माइनस वन से लेके प्लस वन, तो एक नंबर लाइन में खेल सकता हूँ, यहाँ पे इन्फिनिटी है और यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी है। Okay, and I should take here minus one, this is open, bubble मैंने स्ट्रक्चर बनाई है, इसका मतलब ओपन है, एंड यहाँ पे one. So the value of r is lying here between minus one to plus one. और यहाँ पर इसके बीच में जो आपकी सीरीज है, जो जी एस है, मतलब ज्योमेट्रिक सीरीज क्या है, Convergent है। तो लिख लो भैया मजे के साथ, this is convergent. So this is convergent series. Okay, so first clear हो गया है, पॉज करके आप लोग लिखते रहिए, मैं तो फुल स्पीड के साथ आगे बढ़ रहा हूँ। देखिए सेकेंड बात करते हैं, if r is greater than one. अब आर, आर जो है वो आपने क्या ले लिया, एक तो आपने देख लिया माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच, अगर r equals to plus one है तो क्या होगा। ओके, सेकेंड केस जो है, अगर आर जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू प्लस वन, अगर आर की वैल्यू वन से बड़ी है या बराबर है तो क्या होगा, मतलब इस एरिया में, इस एरिया में क्या होगा बच्चों, प्योरली Divergent Series, सीरीज बड़ी होती जाएगी, बहुत ज़्यादा बड़ी होती जाएगी, जैसे वन फोर वन जा फोर है ना, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो ये एंडलेस सीरीज है बेटा, इन्फानाइट सीरीज, आप इसका सम फाइंड नहीं कर सकते हो। This is Divergent Series, तो लिख लीजिए दिस इज Divergent. तो ये Divergent है because r is greater than और इक्वल टू वन, ठीक है। यस, थर्ड, थर्ड बहुत इंटरेस्टिंग केस है। Third, r equals to minus one, अगर आर की वैल्यू माइनस वन है तो क्या होगा, आर इक्वल्स टू अगर माइनस वन है तो आपकी जो सीरीज होगी, जो आपके पास सीरीज आएगी ना, आर इक्वल्स टू अगर माइनस वन है तो आपके पास जो ज्योमेट्रिक सीरीज बनेगी वो किस फॉर्म में बनेगी, चलो देख लेते हैं। R equal to minus one होने पर ज्योमेट्रिक सीरीज हमारी किस फॉर्म में बन रही है। ओके, ज्योमेट्रिक सीरीज हमारी किस फॉर्म में बन रही है r equals to minus one होने पर, मैं यहाँ लिखता हूँ, देखिए r equals to minus one होने पर, देखिए इसको मैं देखता हूँ तो मेरे पास क्या है series, sigma n equals to one से लेकर के इन्फिनिटी तक मुझे जाना है, एंड are की value minus one to the power n minus one. चलो भैया पुट करता जाता हूँ। सबसे पहले माइनस वन की वैल्यू, एन की वैल्यू में वन डालता हूँ, तो one minus one equal to कितना, zero. Okay, one minus one equal to कितना, जीरो। तो माइनस वन की पावर जीरो कितना प्रोड्यूस करेगा आपको, माइनस वन की पावर जीरो जो है आपको, तो माइनस वन की पावर जीरो आपको क्या प्रोड्यूस करेगा यहाँ पे, माइनस वन की पावर जीरो आपको वन प्रोड्यूस करेगा। ओके, देन मतलब अगर आप फर्स्ट टर्म की बात कर रहे हैं तो आपका आंसर फर्स्ट टर्म तक का सम कितना आया, वन। और अगर सेकेंड टर्म डाल दीजिए आप, एन की वैल्यू वन डाल दीजिए, अच्छा एन की वैल्यू वन टू डाल चुका मैं ना, एन की वैल्यू टू डालो तो two minus one again it is equal to minus one. Okay, and अगर मैं यहाँ पे थ्री डालता हूँ तो कितना आएगा, देखो मेरे पास Three minus one that is equals to two, okay. तो फिर से माइनस वन की पावर वन टू दे देगा मेरे को, कितना, प्लस वन दे देगा, ओके। तो आप देखो अगर आप फर्स्ट टर्म तक का सम निकालते हो तो कितना आएगा, एक आएगा। अगर S one you want to find S one तो आपके पास वन आएगा। एस टू तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, मतलब जीरो दे देगा। अगर एस थ्री टर्म देगा आपके पास तो कितना दे देगा, वन देगा। मतलब आपका जो सम है वो ऑसिलेट हो रहा है, ओके। आपका जो आंसर आ रहा है वो क्या हो रहा है, वो एक तरीके से वेरी हो रहा है, ठीक ना। आपका आंसर जो है कितना आ सकता है, माइनस वन, आर की वैल्यू आपने माइनस वन ली है तो कुछ भी रखेंगे आप यहाँ पे, ओके, फोर रख दीजिए तो फोर माइनस वन कितना हो गया, थ्री, तो माइनस वन की पावर थ्री। अब एक चीज़ देखो, फोर्थ टर्म की बात करी, सेकेंड टर्म फर्स्ट टर्म में कितना आया था, वन माइनस वन जीरो, यानी वन मिल गया। सेकेंड टर्म में टू माइनस वन तो minus one, two minus one one, तो माइनस वन मिला, ओके। तो एस टू तक का सम कितना हो गया, जीरो हो गया। एस थ्री, सो ये दोनों कैंसिल हो गए, and S three three minus one equal to two, so minus one की power two plus one, and S four फिर से क्या आएगा, माइनस वन, माइनस वन आएगा, ओके। तो यहाँ पर आपके पास एस फोर कितना आ गया है, माइनस वन। तो आप देख रहे हैं कि आपका जो सम इस सिचुएशन में जो वेरी हो रहा है, आपका सिचुएशन इस सिचुएशन में जो सम वेरी हो रहा है, या तो वो आपको प्लस वन मिल रहा है या वो आपको ज़ीरो मिल रहा है। तो इसलिए हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, हम यहाँ पे कह रहे हैं कि जो हमारा आंसर है वो ऑसिलेट कर रहा है, मतलब एक तरीके से वाइब्रेट कर रहा है between zero and one. So अगर आपके पास r equal to minus one है तो ये जो यहाँ पे आपकी जो ज्योमेट्रिक सीरीज बनेगी वो क्या होगी, ऑसिलेटिंग। ऑसिलेटिंग मतलब दोलन करने वाली, ओके। तो इसको नोट करिए, this is oscillating, okay, oscillating finitely, oscillating finitely, oscillating finitely, minus one की power n minus one, okay. एक बार और एक Example लेकर के चेक करता हूं कि क्या वाकई में ऑसिलेट करता है। चलिए देखते हैं, एक सीरीज ले लेता हूं मैं GP, sigma r to the power n, sigma r to the power n, और आर यहाँ पे कितना है, माइनस वन, तो ये बन जाएगा मेरे पास सिग्मा माइनस वन की पावर एन। चलिए पुट करते हैं, एन इक्वल्स टू वन से खेलते हैं इसमें, तो एन इक्वल्स टू वन पे माइनस वन आएगा, ओके, और एन इक्वल्स टू टू ले लूँगा तो दो टर्म्स का सम कितना बन जाएगा मेरे पास, प्लस वन, और एन इक्वल्स टू थ्री ले लूँगा तो फिर से कितना आ जाएगा, माइनस वन। यस, तो देखिए यहाँ पे पहला सम जो आया है आपके पास में कितना आया है, माइनस वन आया है, दूसरा आया है प्लस वन, तीसरा फिर से माइनस वन टर्म आ गया है। तो यदि आप इनको ऐड करें तो यदि मैं फर्स्ट टर्म का सम निकालूंगा तो एक ही टर्म का सम कितना आएगा, माइनस वन। अगर मैं सेकेंड टर्म का सम निकालूंगा तो minus one plus one equal to कितना, जीरो। फिर मैं थर्ड टर्म का सम निकालूंगा तो ये ये कैंसिल हो जाएंगे, फिर से कितना आएगा, माइनस वन। फोर्थ टर्म का सम निकालूंगा तो फिर से कितना आएगा, जीरो। इस तरीके से जो इन्फानाइट टर्म्स आएगा या तो वो माइनस वन होगा या तो वो प्लस वन होगा, समझ रहे हैं आप लोग, या जीरो होगा, माइनस वन होगा, जीरो होगा, प्लस वन मैं इसका बोल गया।
तो इनफाइनाइट टर्म्स का जो सम आएगा वो क्या होगा, माइनस वन प्लस वन और जीरो। तो हमारे पास क्या लॉजिक निकल करके आया कि अगर x r equals to minus one है, सो जो Geometric Series होगी हमारी वो ऑसिलेटिंग होगी, ऑसिलेटिंग फाइनाइटली, और इसके जो फाइनाइट सोल्यूशन होंगे वो क्या-क्या हो सकते हैं। अगर आपका ये स्ट्रक्चर दी गई है r to the power n minus one, कोई मल्टीप्लाई अल्टीप्लाई नहीं है साथ में, तो इसमें स्ट्रक्चर में हमारे पास जो आंसर होगा वो क्या होंगे, possible answer minus one plus one and zero. तो नोट करिए इसको। So we have the three possible answer as minus one plus one and zero. So we can say the Geometric Series oscillating finitely between minus one to plus one, ये लिख लो बेस्ट। ओके, सेकेंड लॉजिक क्या हुआ कि जो Geometric Series होगी, थर्ड लॉजिक सॉरी, तो पहला मैंने कराया था r is between minus one to plus one, सीधे बदल आंख मूंद करके Convergent. दूसरा r greater than plus one equal to plus one divergent, r equal to minus one finite and vibratory, और you can say oscillating between minus one to plus one, including minus one to plus one, minus one और प्लस वन को इंक्लूड करते हुए जो है वाइब्रेट करेगा। चलो भाई ये हो गया। चौथा केस बचता है, आप भी समझ पा रहे हैं कि सर आपने क्या क्या बता दिया। आपने यदि सर की देखी हो वीडियो अच्छे से तो माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में बता दिया, वन के इक्वल भी बता दिया और वन से बड़े पर बता दिया, माइनस वन के इक्वल भी बता दिया। अब यहाँ पर बचा है माइनस वन से लेस पे। तो इतना एक्सपीरियंस हो चुका होगा कि ऑसिलेटिंग अभी तक आ रही थी, अब ऑसिलेटिंग नहीं होगी। मतलब अब जो ये आपके पास में, अ, सीरीज़ है ये ऑसिलेटिंग नहीं होगी। तो r equals और लेस देन माइनस वन का आंसर लिखिए, r less than minus one. Board थोड़ा छोटा है इसलिए मुझे बार बार मिटाना पड़ जाता है, आप लोग मेंटेन करिएगा इसको, पॉज करके वीडियो को नोट्स बनाइए बढ़िया से। So r less than minus one के यदि हम केस की बात करें सो क्या होगा देखते हैं। Okay, so if we talking about r less than minus one, तो आपके पास then Geometric Series oscillate infinitely. Actually oscillate word क्यों आता है मालूम? ऑसिलेट वर्ड दोलन का वर्ड क्यों आता है? क्योंकि जो आर है ना, आर, आर की जगह क्या है, माइनस वन से कम है, तो आर की जगह माइनस वन से कम आएगा, सपोज माइनस टू आ गया, तो आर की जगह तो इसकी पावर क्या लगी होती है, एन लगी होती है, a r to the power n minus one. जब आप सम करते हैं या कुछ भी करते हैं तो इसकी पावर जो होती है वो एक बार इवन एक बार ऑड, एक बार इवन एक बार ऑड। तो जहां पर नेगेटिव टर्म की पावर इवन आ जाती है तो वो पॉजिटिव नंबर दे देता है, जहां पर ये पावर ऑड आ जाती है वहां पे नेगेटिव नंबर दे देता है। इस वजह से ऐसा होता है कि ये जो सीरीज जो होती है ये ऑसिलेट हुआ करती है। तो यहाँ पर बट ये फाइनाइट नहीं देगा आपको, यहाँ पर कैसे सोल्यूशंस देगा, इनफाइनाइट। ओके, क्योंकि ये पावर जो है बढ़ेगी। जैसे म-, पिछले बार क्या सीन था, माइनस वन की पावर करोगे तो या तो प्लस वन मिलता है या तो माइनस वन मिलता, तो उसे फिक्स स्पेस में वाइब्रेट करना था। बट यहाँ पे माइनस टू की पावर अगर आप प्लस टू करोगे तो फोर आएगा। फिर प्लस थ्री करोगे तो माइनस सिक्स आएगा, मतलब Series फोर में तो बहुत सारा राइट में आगे शिफ्ट हो जाएगी और सिक्स में बहुत पीछे शिफ्ट हो जाएगी। ऐसे फिर फोर पावर करोगे तो टू की power four equal to sixteen आएगा, बट टू की पावर माइनस टू की power five equal to minus thirty two, तो प्लस सिक्सटीन में राइट में थोड़ा सा जाएगी बट माइनस फाइव पावर में जो है बहुत पीछे की ओर चली जाएगी। So I can say the series oscillate here infinitely. Okay, यहाँ पे uh, जो Series है वो इन्फाइनाइटली ऑसिलेट करेगी। तो लिख लीजिए, if r is less than minus one then GS oscillate infinitely. चलो भाई मजा आ गया, नोट कर लो इतना पार्ट, फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म, minus two to the power n जो है यहाँ पर, अब यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है, माइनस टू, हम इस पे बात कर रहे थे। सो यहाँ पर जो आपकी Geometric Series है वो क्या होगी, ऑसिलेट होगी, vibratory. Okay, so minus two the power n के बारे में हमने बोल दी कि Geometric Series जो है वाइब्रेट होगी, ऑसिलेटरी। चाहिए आइए Example देख लेते हैं। Minus two the power n को थोड़ा सा एक्सप्लोर करके देख लेते हैं, आपको थोड़ा और अच्छा लगेगा कि एग्जैक्टली ये वाइब्रेटरी है या नहीं है। लिखिए S n equals to sigma n to the power n equals to one to infinity minus two to the power n. So S n equal to sigma n equals to one to infinite minus two to the power n. चलिए इसके फ्यू टर्म्स निकाल करके देख लेते हैं कि ए वन इक्वल्स टू कितना आएगा, माइनस टू आएगा। ए टू इक्वल्स टू कितना आएगा, फोर आएगा। A three equals to minus two to the power plus three मतलब माइनस का एट। ओके, एंड तो आप देख रहे हो, देखो वाइब्रेट कर रही है, हाँ, बट एक फाइनाइट वैल्यूज के बीच में वाइब्रेट नहीं कर रही है, इनफाइनाइट वैल्यूज। अब इसकी पावर बढ़ाते जाओगे तो ना जाने क्या होगा। ओके, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं Geometric Series is oscillate infinitely. Yes, अब देखिए सम हम किन Series का फाइंड कर सकते हैं, तो याद रखिएगा सम हम केवल Convergent Series का फाइंड कर सकते हैं। यस, तो किसी Series को ज्योमेट्रिक आपके पास Series हो या कोई भी इन फ्यूचर Series हो, तो अलग-अलग तरीके हम सीखेंगे उनको Convergent देखने के। तो अगर आपको फाइंड करना है कि सम क्या है, so you should check first that the given series, whether the given series is Convergent और Divergent. तो पहले आपको देखना पड़ेगा कि जो Series आपको दी गई है वो Convergent है या Divergent है। Okay, we can, we can find only the sum of the series whenever it is given Convergent. चलिए देखते हैं कि कुछ Series का हम सम कैसे निकालते हैं, कन्वर्जिंग Series के बारे में फंडा क्या लगता है। तो देखिए, अगर आप, आपके पास अगर r is between minus one to plus one है, okay, r is between minus one to plus one है, तो आप बोलेंगे आर की पावर इन्फिनिटी कितना होता है, जीरो हो जाएगा। Like one upon two to the power infinity equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, limit n tends to infinite r to the power n that is equal to zero. मतलब इन्फानाइट पर if your r is between minus one to plus one, अगर आपका आर जो है वो माइनस वन से प्लस वन के बीच में लाई कर रहा है तो इन्फानाइट पावर के लिए उसकी जो लिमिट होती है इन्फानाइट पर कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो इस कंसेप्ट को हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, बच्चों वाली बात है एकदम कि Convergent Series का सम कैसे निकलेगा। तो देखिए अगर मेरे पास सीरीज है limit n equals to one to infinity vary हो रही है and r to the power n minus one, so your series start from one plus r plus r square plus r to the power cube plus dot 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 dot. Okay, इसका nth term क्या होगा, इसका nth term होगा r to the power n minus one. मतलब हमें nth term का सहारा लेकर के हमें लिमिट को इन्फानाइट तक लेकर के जाना है। तो सिग्मा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लिमिट में। सिग्मा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लिमिट में। सो, आप क्या कर सकते हो, आप इसको लिख सकते हो कि limit n tends to infinite, कि एन को इन्फिनिटी पर ले जाओ और किस पे लगाओ, nth term का सम निकालो, एन टर्म का सम निकालो। तो मतलब ये जो एक्सप्रेशन है इसको मैं इस पे लगा सकता हूँ। याद रखना ए एन नहीं करना, क्योंकि ए एन करोगे तो इन्फानाइट नंबर वाला टर्म निकलेगा जो कि कभी एग्जिस्ट कर नहीं सकता है। ओके, तो हमें यहाँ एस एन निकालना है, मतलब हमें सम के जनरल फॉर्मूले पे एन को इन्फानाइट पर लेकर के जाना है। So limit n tends to infinity, S n क्या बनेगा भैया, ए, ए कितना है वन, फॉर्मूला पढ़ा ना एस एन का, a r to the power n minus one upon r minus one. कहाँ से आ गया फॉर्मूला, ये जीपी का फॉर्मूला है, है ना। तो कब लगता है ये, जब लगता है आर ग्रेटर देन वन, और जब आर लेस देन वन हो तो क्या लगता है, उल्ट, इसका उल्टा हो जाता है, a one minus r to the power n upon one minus r. तो दोनों कुछ भी लगा दो तो माइनस कैंसिल हो जाएगा, डरने की बात ना है। चलो तो लगाओ, ये वाला लगा दो। तो ए की जगह कितना है, फर्स्ट टर्म वन है और one minus r to the power n upon one minus r, ठीक है ना। अभी देखिए अब इन्फानाइट लिमिट के लिए r to the power n की वैल्यू, क्योंकि जब लिमिट ब्रेक करोगे तो वन का तो खेल खत्म हो गया, जब लिमिट ब्रेक करोगे तो ये इन्फानाइट किसमें जाएगा, इसमें जाएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी है, जीरो। सो ये क्या बन गया अपने पास, ऊपर बचा one, one minus zero upon one minus r, तो फाइनली आंसर क्या आएगा, one upon one minus r. ये क्या है, एस इन्फानाइट है, one upon one minus r. तो नोट कर लीजिए। तो ये Convergent Series है और Convergent Series के इन्फानाइट टर्म्स का सम जो है इस तरीके से निकाला जा सकता है। ओके, तो Convergent Series के इन्फानाइट टर्म्स का सम हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं पी सीरीज की। तो पी सीरीज भी बहुत बढ़िया सीरीज होती है। पी सीरीज देखेंगे क्या होते हैं। पी मतलब पावर सीरीज, पी का फॉर्म केवल यहाँ पे पावर होता है और बाकी कुछ नहीं। रफ करता हूँ इसको, हम्म, ठीक।
चलिए आइए पी सीरीज की बात करते हैं। तो पी सीरीज की जनरल स्ट्रक्चर लिख लीजिए। कंसीडर अ सीरीज, एक सीरीज मान लीजिए sigma n equals to one, infinite series P में लेंगे, n equals to one to the power infinite and one upon n to the power p, one upon n to the power p. अब इसको यदि ओपन करते हैं तो क्या बनेगी देखिए। सो यदि इसको ओपन करेंगे तो पी की वैल्यू वन से, पी की वैल्यू वन से है ना ये, आ, अगर मैं पी की वैल्यू, एन की वैल्यू चेंज करूंगा और पी की वैल्यू बढ़ती जाएगी, कुछ ऐसा होगा क्या? हाँ यस, एन की वैल्यू मुझे चेंज करनी पड़ेगी, सॉरी। सो एन की वैल्यू चेंज करूंगा तो वन की पावर पी, वन का पावर कुछ भी हो कितना आएगा, वन आएगा, because यहाँ पे एन वेरिएबल दिया है। सो वन प्लस एन की value two, two to the power p plus one plus three to the power p plus one plus four to the power p. ये देखिए ये सीरीज है, बड़ी अद्भुत टाइप की सीरीज है ये, ओके। और इसका एंथ टर्म यदि मैं बात करूं तो क्या होगा, एंथ टर्म इसका होगा one upon n to the power p, फिर भी आगे बढ़ेगी। तो ये सीरीज जो कहलाती है, this series is known as P series, okay. इस सीरीज को हम बोलते हैं पी सीरीज, ठीक है। अब इस पी सीरीज में जो डिपेंड करता है, क्योंकि एन तो वेरी हो रहा है, एन तो वेरी हो रहा है, n equals to one to one to power. अब इस सीरीज में पी के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है कि पी है क्या। अब पी लेस देन वन भी हो सकता है, okay, p equal to one भी हो सकता है और पी ग्रेटर देन वन भी हो सकता है। तो देखिए बहुत अच्छे अच्छे रूल्स हैं इसके, याद रखिए। Case number first, very important case number first है, if p is greater than one, is p is greater than one, यदि p की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो जो p series होगी वो Convergent होगी। Then p series is convergent, okay. N vary करने दो, ओके, p को फिक्स कर दो, p की वैल्यू वन है, p की वैल्यू वन से बड़ी है तो p series जो है आपकी वो कितनी हो जाएगी, Convergent हो जाएगी। तो Example के लिए यदि मैं बात करूं, sigma n equals to one to infinity, वो तो वेरी होगा, वन अपॉन एन की वैल्यू, p की वैल्यू वन से बड़ी ले लो, एन स्क्वायर, तो sigma one upon n square, ये कैसी है, Convergent है, है ना। अगर मैं ले लूँ n equals to one to infinity, बार बार हालांकि लिखना नहीं चाहिए, टाइम खराब होता है, आप नहीं लिखेंगे, n cube, okay, sigma n equals to one to infinity, one की एन की पावर फोर। तो इन सब में आप देखो ये जो पावर है यहाँ पे, ये सब में पावर है, एन तो वेरी होता रहेगा बाद में, वो तो भविष्य की बात है, मगर यहाँ पे पावर देखो ये कितनी है, टू है, थ्री है, फोर है। तो ये सारी की सीरीज जो होंगी वो क्या होंगी, Convergent होगी। यदि इसको ओपन करोगे तो क्या आएगा, पहले आएगा वन अपॉन वन का स्क्वायर, फिर वन अपॉन टू का स्क्वायर, फिर वन अपॉन थ्री का स्क्वायर, वन अपॉन फोर का स्क्वायर। तो ये जो सीरीज है, क्योंकि यहाँ पे p की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, है ना, p यानी यहाँ पे p की वैल्यू जो p यानी पावर, तो पावर की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब ये क्या है, Convergent है। ओके, तो ये सीरीज जो है Convergent है। Convergent को मैंने स्मॉल में लिख दिया जल्दी समझने के लिए, ठीक। तो ये हो गई अपने पास में Convergent, चाहे कितनी भी पावर हो, बट याद रखना p की पावर वन से बड़ी होनी चाहिए। P की पावर अगर आपके पास में वन से बड़ी है तो ये Convergent होगी। केस नंबर टू बनाइए, केस नंबर वन को रफ कर दो, उसके बाद केस नंबर टू बनाते हैं, ठीक है, done. Now discuss about case number two. If p is less than or equal to one, अगर p की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन है, ओके लेस देन, तो पहले इक्वल टू वन का केस लेते हैं, p equals to one, तो क्या बन जाएगा, sigma n equals to one to infinite one upon, okay p power ऊपर वन अपॉन एन की पावर p की पावर वन हो गया, मतलब वन अपॉन एन। ओके, तो ये जो सीरीज है अगर n इक्वल्स टू वन से इन्फिनिटी, अब n की वैल्यू आप डालते जाइए तो क्या बनेगी, देखो इसको याद करना पड़ेगा r, मतलब अच्छे से याद रखना, मन लगेगा कि ये सीरीज जो होती है Convergent होती है, बट नो ये Divergent है, क्योंकि p लेस देन वन के जितने भी केसेस हैं और इक्वल टू वन के जितने भी केसेस हैं सबके सब क्या हैं, Divergent हैं। अपसारी सीरीज होंगे Divergent, ऐसे लिख लो शॉर्ट में DVGT डॉट। तो इसको यदि मैं ओपन करूं तो n की वैल्यू वन पे one plus one upon two plus one upon three plus one upon four, because power तो वन है ना सबकी, plus dot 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 dot, तो ये जो सीरीज है ये Divergent है, ठीक है, ये सीरीज Divergent है। Sigma n equals to one to infinity one upon root n, ये क्या कर दिया सर ने, क्योंकि ये पावर एन की पावर कितनी आ गई वन बाई टू, यस, तो यहाँ पे पावर कितनी आ गई, पी कितना हो गया वन बाई टू, और पी क्या है वन से छोटा है, वन से छोटा होने पर, तो वन से छोटे होने पर कौन सी सीरीज होगी, Divergent होगी। तो n to the power one by two, जिसको मोर क्लियरली आप क्या लिख सकते हो, n equals to one to infinity one upon root n, तो रूट एन को देखते ही क्या लगाओगे अपने पास, ये Divergent है, ठीक है, ये कैसी सीरीज है, Divergent है। ओके, तो यदि मैं कहूँ sigma n equals to one to infinity n to the power minus two, ये देखिए ये सीरीज कैसी है, sigma n to the power minus two, तो देखो भाई इसको संभल के लिखना, तो sigma n equals to one to infinity one upon n to the power p बनेगा, तो p क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा, क्योंकि नीचे आके क्या बन गया, प्लस टू। तो ये कैसी है, Convergent, because p की वैल्यू वन से बड़ी है, तो ये कैसी सीरीज हो गई, Convergent, ठीक ना, ये कैसी सीरीज हो गई, Convergent. नोट कर लो। अगर मैं आपसे बोलूं सिग्मा वन अपॉन एन की पावर माइनस टू, अब पी की जगह पे कौन बैठा है, माइनस टू, और पी जो है लेस देन वन है, लेस देन वन होने पर कैसी सीरीज बनेगी ये, Divergent, तो ये कैसी होगी, Divergent एन की पावर माइनस टू। चलो एक और Example बोलता हूँ, one upon n root n, बोलो कैसी सीरीज होगी? One upon n root n. Okay, तो यदि मैं देखूं इसकी पावर, सिग्मा लगेगा, घबराना मत, तो सिग्मा वन अपॉन एन की पावर कितना हो जाएगा? Three by two. Three by two को हिंदी में डेढ़ बोलते हैं, डेढ़ जो होता है वन से ज़्यादा होता है, मतलब ये सीरीज़ कैसी होगी? ये सीरीज़ होगी Convergent, because यहाँ पे जो पी की पावर है वो वन से ग्रेटर है, ठीक है ना। तो हमको जो है इन चीज़ों को जानने की बहुत ज़रूरत पड़ती है, इनको हमको ध्यान में रखना पड़ेगा कि कौन सी पावर Convergent देगी, कौन सी पावर Divergent देगी, क्योंकि ये तो छोटे सवाल हैं। बट अभी जब हम आपको मेथड ऑफ, आ, कंपैरिजन पढ़ाएंगे, जो बड़े सवाल आएंगे जिसमें पी एन, यू एन और वी एन को लेकर के हम सब्सटीट्यूट करेंगे, मेथड ऑफ कंपैरिजन में इनकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी इसको जानने की, ठीक है ना। तो हम अब देखने वाले हैं, अगला टॉपिक हमारा कंपैरिजन टेस्ट रहेगा। तो कंपैरिजन टेस्ट जो है, उम, आपकी क्लास कंपैरिजन टेस्ट की क्या अभी मेरे पास समय है, एक सेकेंड, <clears throat> चलिए कंपैरिजन टेस्ट थोड़ा सा देख लेते हैं, है ना, थोड़ा सा टाइम है मेरे पास, तो कंपैरिजन टेस्ट एक थोड़ा सा झलकी देख लेते हैं, उसके बाद उसके न्यूमेरिकल हाई लेवल के कल वाली क्लास में मैं करा दूंगा। आइए देखते हैं। तो ये हो गया अपना स्टैंडर्ड फॉर्म में कौन कौन सी सीरीज पढ़ ली हमने, हमने पढ़ ली Geometric Series और हमने पढ़ ली पी सीरीज यानी कि पावर सीरीज। अब हम पढ़ते हैं कंपैरिजन टेस्ट। तो कंपैरिजन टेस्ट में हमें दो फंक्शन सपोर्ट करने, सपोज करने पड़ेंगे, दो फंक्शन बनाने पड़ेंगे। तो आइए बात करते हैं कंपैरिजन टेस्ट। हेडिंग डाल लीजिए कंपैरिजन टेस्ट की, कंपैरिजन टेस्ट, ठीक ना, तुलना परीक्षण। तो तुलना परीक्षण में काय का परीक्षण करेंगे, आइए देखते हैं। तो आपके पास क्या है, आपके पास मान लो कोई क्वेश्चन दिया रहेगा, कोई एक बड़ा सा क्वेश्चन है, कोई आपके पास ये सीरीज दी गई है sigma n equals to one to infinity, और इसके अंदर कुछ बड़ी सी सीरीज भरी हुई है, बड़ी भयंकर सी सीरीज आपके सामने भरी हुई है। तो इन इस सीरीज को देख करके आप दो फंक्शन डिजाइन करो। एक फंक्शन बनेगा यू एन, यू एन क्या है, जो आपकी पूरी सीरीज है ना वही यू एन है, और एक उसमें से कुछ कॉमन आ रहा है, उसमें से क्या आ रहा है, कुछ कॉमन आ रहा है, तो U N into V N की फॉर्म में उस सीरीज को लिख दो। मतलब जो भी कॉमन आ रहा है उसको यू एन और वी एन की फॉर्म में सीरीज को लिख दो। ओके, सो लिखो let, let sigma U N and sigma V N are two positive term, positive term मतलब एन इक्वल टू वन से, positive term series, series. Okay, let let sigma U N and sigma V N are two positive term series, और कंडीशन क्या है, and limit n tends to जो इनफाइनाइट है U N upon V N is equals not equal to zero. Yes, याद रहे, मतलब ये फाइनाइट वैल्यू दे रहा है। इनफाइनाइट लिमिट पे इन दोनों के रेशियो की जो लिमिट निकलेगी that is a finite value. हालांकि जीरो भी फाइनाइट है, मतलब जीरो मैं ऐसा नहीं लिखना चाहिए मुझे फाइनाइट वैल्यू, इसको लिखो नॉन जीरो वैल्यू।
हाँ, non zero and finite value, निश्चित value. This means you having some value that is, that may be equal to L, कुछ कांस्टेंट वैल्यू होगी बट एल जीरो के इक्वल ना हो। ओके, अब then by comparison test, then by comparison test, अब उसके बाद कंपैरिजन टेस्ट कहता है कि अगर sigma V N, sigma V N वही N equals to one to infinity, sigma V N अगर क्या है, Convergent है, तो सिग्मा यू एन जिसकी आप तलाश कर रहे थे वो भी क्या होगा, Convergent होगा, क्योंकि जो सीरीज अपनी रहेगी वो रहेगी क्या, सिग्मा यानी समेशन यू एन ही रहेगा अंदर पूरा का पूरा, बाद में उससे यू एन और वी वी एन अपन दो कॉमन लेके बना लेंगे, तो सिग्मा यू एन भी Convergent होगा। और अगर सिग्मा वी एन Divergent है, ठीक है ना, सिग्मा वी एन यदि Divergent है तो सिग्मा यू एन भी क्या होगा, Divergent होगा। मतलब जैसा वी एन होगा वैसा यू एन होगा। वी एन अगर Convergent है तो यू एन भी Convergent होगा, और अगर वी एन यदि Divergent है तो यू एन भी Divergent होगा। मतलब कि जो बिहेवियर होगा वी एन का, सॉरी यू एन का, वो according to the V N change होगा। अगर वी एन जैसा है वैसा ही यू एन बिहेव करेगा। आइए देखते हैं, कुछ Example देख लेते हैं कन्वर्जेंसी एंड डाइवर्जेंसी की ब्यूटीफुल Example, बड़े वाले मेथड ऑफ कंपैरिजन वाले। मेथड ऑफ कंपैरिजन, इसके बाद एक और मेथड आएगी, वो थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म उसके याद करने पड़ेंगे, मतलब रटने पड़ेंगे, है ना। तो स्टैंडर्ड फॉर्म बस रटने पड़ेंगे। और आप लोग तो जानते हो कि बीएससी और एमएससी में बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को मेमोरी बेस्ड हैं। वो यहाँ पे ये सवाल हम नहीं करेंगे कि ये क्यों होता है, ऐसा क्यों करते हैं, बस वो फॉर्म है। जैसे Example homogeneous equation twelfth class eleventh class में आता है, तो y equal to V x करके उसको हमको सॉल्व करना पड़ता है। फिर हम ये नहीं पूछते हैं कि यही क्यों पुट किया और क्यों नहीं पुट किया, क्योंकि उसको सिंप्लीफाई करने का वही तरीका है, है ना। और वो बहुत मेहनत से, बहुत एक्सपेरिमेंट करने के बाद में हमारे जो पूर्वज साइंटिस्ट हैं, मैथमेटिशियन हैं, उन लोगों ने निकाला है, तो अपन को याद करना ही पड़ता है, अब क्या करें। तो चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन लिखिए, check the convergency of, convergency और divergency of the following series. Series क्या है, S N, S infinity equal to sigma N equals to one to infinity, one upon N square plus A square. ये अपने पास सीरीज है, okay, N square plus A square.
ठीक है। तो देखो भैया अब अपन क्या लिख सकते हैं, एस एन यदि हम बोलें तो एस एन क्या है भैया, एस एन अपने पास है एन, मतलब एन टर्म्स की बात करो, इन्फानाइट अपन बाद में निकालेंगे, इन्फानाइट के लिए तो कन्वर्जेंसी खैर चेक होती है। तो अपन एस एन पर पहले खोले उसको कि एस एन क्या होगा, sigma n equals to one से लेके एन तक वेरी करेगा, one upon n square plus a square, ठीक है ना। तो ये जो आपका क्वेश्चन दिया हुआ है ये पूरा का पूरा फंक्शन, ये एज इट इज क्या बनता है, यू एन बनता है। क्या बनता है, यू एन बनता है। मतलब ये जो लिखा हुआ है पूरा का पूरा, this is sigma U N, ये जो लिखा हुआ है ये क्या है, पूरा सिग्मा यू एन है। अब इसमें से कॉमन क्या आएगा, इसमें से कॉमन आएगा एन स्क्वायर, तो एन स्क्वायर कॉमन आएगा तो बाहर क्या बन के बैठेगा, वन अपॉन एन स्क्वायर बन के बैठेगा, ओके। और वन अपॉन एन स्क्वायर बनेगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन अपॉन, ये बन जाएगा one plus a square upon n square. आपको इससे मतलब नहीं है कि अंदर का क्या है, आप बस ये देखो कि ये क्या कॉमन आएगा, इसी को बोलते हैं वी एन। तो यहाँ पे वी एन क्या निकलेगा, V N equal to one upon n square. Yes, V N क्या होगा, वन अपॉन एन स्क्वायर। तो मेरा काम क्या था, मेरा काम ये था कि आप यू एन और वी एन पहचान सको। So you have clearly identified what is U N and what is V N. So अब इसका आगे का स्टेप पढ़ेंगे। तो थर्ड स्टेप आपको मैंने लिखाया है, क्या करते हैं, लिमिट निकालते हैं। नाउ अब हम देखते हैं फाइनाइट वैल्यू दे रहा कि limit n tends to infinity sigma U n upon sigma V n, यही था ना, यू एन ऊपर वी एन नीचे था। हम्म, देखो जरा, हाँ था, यही था। तो sigma U n upon sigma V n, बिल्कुल सही। तो limit n tends to infinity sigma U n कहाँ बैठा है, ये बैठा है। तो अब जो है <clears throat> सिग्मा यू एन जो है ये वैल्यू पुट कर दो यू एन की, हम्म, सिग्मा मत रखो, सीधे U N upon V N, बस सीधे सीधे U N upon V N, sigma की जरूरत नहीं है। तो यू एन की वैल्यू रख दो one upon n square plus a square divided by one upon n square, ठीक है ना। इसकी लिमिट देखते हो, बस इतना देखो कि इसकी लिमिट नॉन जीरो आ जाए, अपना काम बन जाएगा। तो ये जो है भैया, हम्म, यहाँ पे ऊपर जाएगा, सो एन स्क्वायर बन जाएगा ऊपर और n square plus a square, और लिमिट चलेगी limit n tends to infinity. अब क्या करेंगे, अब तो बारहवीं क्लास का वाला सिंपल कंसेप्ट है, एन टेंस टू इन्फिनिटी में एन स्क्वायर ऊपर है, नीचे से एन स्क्वायर कॉमन ले लो तो क्या बन गया, one plus a square upon n square, जो पहले आ रही थी ये स्ट्रक्चर। यही फायदा था, इसने हमने इसको बाहर लिया था, ठीक है ना, ये कैंसिल हो गया। अब ऊपर कितना आया, वन, लिमिट पुट करिए, one plus a square upon infinity हो जाएगा, and something on infinity equal to zero, तो one upon one that is equal to one. मतलब limit n tends to infinity U n upon V n कितना आ चुका है, यहाँ पे वन आ चुका है, और वन जो है वो जीरो के इक्वल नहीं है, मतलब अब हम यहाँ पर Convergent और Divergent की बात कर सकते हैं। ओके, अगर है ना, तो हम यहाँ पे Convergent और Divergent की बात कर सकते हैं। अब किसका बिहेवियर हमें देखना पड़ेगा, वी एन का। जैसा वी एन होगा वैसा यू एन होगा। तो आइए हम वी एन देखते हैं। तो वी एन क्या है भैया, वी एन है one upon n square. Sigma V n क्या होगा, sigma one upon n square. और अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया है power series P series one upon n to the power p, और पी की वैल्यू अगर वन से ग्रेटर होती है वन से ग्रेटर होती है अगर पी की वैल्यू, तो जो आपको जो पी सीरीज दी गई होती है वो कैसी होती है, कैसी होती है पी से बड़ी होने पर, बताओ जल्दी से। जो वन से ग्रेटर होने पर जो सीरीज़ होती है वो Convergent होती है। तो इस तरीके से यहाँ पर स्क्वायर पावर है एन का, तो ये जो सीरीज़ होगी वो क्या होगी, ये सीरीज़ Convergent होगी। तो नोट कर लीजिए, जो आपके पास ये क्वेश्चन दिया गया है ये आपके पास फाइनली Convergent होगा। So sigma n equals to one to infinity one upon n square plus a square will be a convergent series. Yes, तो ठीक है ना। तो अब एक फ़ायदा ये है कि आप जो है अगर n की पावर, मतलब एक जनरल फे में देखो तो n की पावर थ्री कर दो तो भी Convergent होगा, फोर कर दो तो भी Convergent होगा, फाइव कर दो तो भी Convergent होगा, मतलब कुछ भी पावर कर दो आप, है ना, तो कुछ भी पावर कर दोगे तो आपके पास जो सीरीज आएगी वो कैसी होगी, Convergent होगी। ठीक है, चलो इसी बात पे एक और क्वेश्चन हो जाए आप लोग के लिए, जल्दी से देखते हैं। बिल्कुल इससे मिलता जुलता क्वेश्चन, पहले इसको छाप लो जल्दी से, नहीं कहोगे सर जी हटे नहीं आपने। डन, अब चलते हैं आगे। ठीक, देखो ये हो गया, इसको रफ कर दें। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिग्मा एन प्लस ए का क्वेश्चन देखेंगे। सिग्मा एन प्लस ए या ए प्लस एन और एन प्लस ए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है check the convergency of the series sigma one upon n plus a. अब कुछ को देखते ही दिमाग में लड्डू फूट गया होगा कि हाँ सर ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है। ब्राइटनेस थोड़ी बढ़ाई जाए क्या? हम्म, बहुत ज़्यादा बढ़ गई। चलो ठीक है, इतनी ज़्यादा हो गई, ठीक है, इतनी ठीक है। Sigma n plus a, sigma a plus n कह दो या एन प्लस ए कह दो। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए कुछ बच्चे देख करके ये बात समझ में आ गया होगा कि सर बहुत इजी क्वेश्चन है, वन अपॉन एन आएगा आगे चल के इसका, है ना। तो क्योंकि जैसे पिछले बार कॉमन लिया था वन बाई एन बना था, तो उसमें finally answer one upon n आएगा वी, वी एन का। और एन की पावर कितनी है, पी, एन की यहाँ तो पी की पावर, पी कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो पी की वैल्यू वन है, मतलब इसका मतलब ये सीरीज कैसी होगी, Divergent होगी, क्योंकि पी की वैल्यू वन हो या लेसर देन वन होने पर Divergent है। बट पूरी प्रोसेस देख लेते हैं एक बार कैसे बनेगी। तो यहाँ पे आपके पास S n equal to sigma one upon a plus n लिख दो या ए एन प्लस ए लिख दो, कुछ भी लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हो गया है। ओके, अब यहाँ पे हम क्या कॉमन ले सकते हैं, देखो भाई यदि इसको हम ओपन करेंगे तो हम वन अपॉन एन बनाएंगे तो ये एन वन जा एन और ये ए बाई एन बन जाएगा। मतलब हम वी एन यहाँ पे क्या बना सकते हैं, वी एन यहाँ पे बनेगा मेरा वन बाई एन जो कॉमन लेने पे आ रहा है।
चलिए यू एन तो है ही है, तो अब अपन क्या करते हैं, अब अपन देखते हैं limit n tends to infinity U n upon V n. तो यू एन कितना है, one upon n plus a, और वी एन कितना है, वन अपॉन एन। कॉमन ऊपर चला जाएगा, ये लिमिट भूल गया लिखना, limit n tends to infinity छाप देना, limit n tends to infinity, ऊपर एन नीचे एन प्लस ए, तो limit n tends to infinity, ऊपर से एन कॉमन नीचे से n common, one plus a upon n, n से एन क्या हो गया कैंसिल, पुट कर दो तो ऊपर वन और नीचे one plus one upon infinity बोले तो जीरो, मतलब आंसर कितना आ गया वन, जो कि फाइनाइट वैल्यू है, जीरो के इक्वल नहीं है, मतलब नॉन जीरो है। इसका मतलब ये जो सीरीज है इसका बिहेवियर डिपेंड करेगा वी एन के ऊपर। और सिग्मा वी एन क्या है, सिग्मा वन अपॉन एन, ध्यान से देखो पावर कितनी है वन, और पावर पी इक्वल टू वन के लिए कैसी होती है पावर सीरीज, पी सीरीज कैसी होती है Divergent, कैसी होती है Divergent. तो यहाँ पर ये सीरीज क्योंकि पी Divergent है, ये नीचे वाला वी एन Divergent है, इसलिए यू एन भी क्या होगा, U n equal to one upon n plus a भी क्या होगा, Divergent ही होगा। चलिए तो ये भी अपना Divergent हो गया। तो आज की इस क्लास को, इस सभा को यहीं पर समाप्त करते हैं। और बढ़िया बढ़िया कमेंट दीजिए अगर समझ में आया है, नहीं समझ में आया है तो भी बताइए कैसे क्या चेंजेस किए जाएं, तो उसको फिर मैं चेंज करूंगा। चलो इसको नोट कर लो। तो one upon n plus a जो है वो क्या होगा, मतलब एन की पावर अगर आप वन से कम कर रहे हो तो जितनी आपकी सीरीज बनती जाएंगी वो सबकी सब Divergent निकलती जाएंगी, और एन की इक्वल वन भी है तो भी Divergent निकलेगी, और एन की पावर आप वन से बढ़ा रहे हो यानी n square, n cube, n की पावर फोर, एन की पावर फाइव, वन अपॉन बस में है। तो एक सिंपल लॉजिक है, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे तो टिक करके आना सीधे सीधे क्या Convergent है, पावर अगर वन से ज़्यादा है पी सीरीज में भी एन की तो क्या है Convergent है, और अगर पावर वन या वन से कम है तो कैसी है Divergent है। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Till then have a safe life. Thank you, bye bye.